नमस्कार दोस्तों, मैं तालिब lal kitab Varun Mehta Amritsar से आज फिर आप सबके सामने हाजिर हूँ। आज के वीडियो में दोस्तों हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं Gold Chain के बारे में। आपने अक्सर लोगों को gold की चेन पहने हुए बहुत लोगों को देखा होगा, लेकिन उस Gold Chain को क्यों पहना जाता है, jyotish की नज़र से उस Gold Chain का हमें क्या फ़ायदा मिल सकता है, वो किस प्लैनेट के साथ जो है वो कंसर्न्ड है, कनेक्टेड है, और इसका रिज़ल्ट हमें हमारे लाइफ के किन किन पहलुओं पर पड़ता है, हम इसके बारे में डिटेल से जानते हैं। इसके क्या फ़ायदे हमें मिलते हैं उसके बारे में भी भरपूर जानेंगे। दोस्तों, gold जो है वो बृहस्पति का कारक है और जब वो किसी जेवर की शक्ल लेता है, जैसे कि हम Gold Chain की बात कर रहे हैं, तो वो बृहस्पति का असर तो रहेगा ही रहेगा, लेकिन जेवर बन जाने की वजह से उसमें कहीं ना कहीं शुक्र की इन्वॉल्वमेंट भी ज़रूर साथ में मिल जाती है। बृहस्पति ग्रह का एक उसूल है कि जब भी बृहस्पति शुक्र के साथ कनेक्ट होता है तो मामूली मिट्टी भी दूध का काम देगी। यानी कि जब आप सोने की चेन बना के पहन लेंगे गले में, तो वो गुरु शुक्र का कनेक्शन हो जाने की वजह से वही बृहस्पति का जो प्लैनेट है वो आपकी तरक्की के लिए, आपकी लग्जरी के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद साबित होगा। दोस्तों, जब बृहस्पति जब आप गले में यानी कि सोने की चेन को जब आप गले में धारण करेंगे तो गला हमारा फर्स्ट हाउस को रिप्रेजेंट करता है। बृहस्पति हमारी एक्सपेंशन का कारक है। जब बृहस्पति एक्सपेंशन करेगा शुक्र की, जब क्योंकि वो जेवर बन चुका है, तो जब वो शुक्र की एक्सपेंशन करेगा तो वो हमारी लग्जरी को एक्सपेंड करेगा। हमारी लग्जरी जैसे जैसे एक्सपेंड होती जाएगी, हमारी लाइफ में प्रॉस्पेरिटी बढ़ती चली जाएगी। बृहस्पति की चेन यानी सोने की चेन जब आप गले में धारण करते हैं तो फर्स्ट हाउस होने की वजह से वो सेल्फ, क्योंकि फर्स्ट हाउस सेल्फ को रिप्रेजेंट करता है, तो वो हमारी इंडिविजुअल एक्सपेंशन, हमारे नेम फेम की तरक्की, हमारी इज्जत और शोहरत की तरक्की को प्रॉमिस करेगा। उसके बाद फर्स्ट हाउस हमारा सेवेंथ हाउस को देखता है। जब हम सोने की चेन पहन के रखेंगे तो हमारे सेवेंथ हाउस, जो कि हमारी डेली इनकम का कारक है, हमारी जॉब का कारक है, तो उसमें भी एक्सपेंशन देगा, यानी कि हमारी डेली इनकम बढ़ना शुरू हो जाती है। हमारी अगर अपनी कोई दुकान है या बिजनेस है तो उसमें हमारी सेल बढ़ जाएगी, हमारे कॉन्टैक्ट्स बढ़ जाएंगे और हमारे जो पार्टनर्स हैं उनको भी ग्रोथ मिलेगी और हमारी इंडिविजुअल ग्रोथ भी बढ़ेगी। हमारा फर्स्ट हाउस जो होता है वो हमारे फिफ्थ हाउस को मदद देता है और फिफ्थ हाउस हमारी औलाद का होता है, हमारी एजुकेशन का होता है। फिफ्थ हाउस को lal kitab में मुस्तकबिल का ज़माना भी कहा गया है। मुस्तकबिल का ज़माना मीन्स हमारा फ्यूचर।
तो जब फर्स्ट हाउस में आप सोने की चेन यानी सेल्फ अगर सोने की चेन गले में धारण करके रखेंगे तो पाँचवें घर को मदद देने के लिहाज से वो हमारे बच्चों की तरक्की कराएगा। जिन लोगों को चाइल्ड बर्थ करने में कोई प्रॉब्लम्स आ रही हैं या बच्चे हो नहीं पा रहे हैं तो उसके लिए भी Gold Chain हमारे लिए बहुत ज़्यादा सहायक साबित होगी। अगर हमारे बच्चे हैं और उनका पढ़ाई में ध्यान नहीं है तो भी हम अगर सोने की चेन पहन के रखते हैं तो कहीं ना कहीं बच्चों का मन भी पढ़ाई में लग सकता है, बच्चों को भी सोने की चेन आप धारण करवा सकते हैं। उसके साथ हमारा जैसे कि मैंने बताया कि बृहस्पति एक्सपेंशन का कारक है, तो जब वो पाँचवें घर को मदद करेगा तो पांचवा घर हमारा फ्यूचर होने के नाते वो हमारे फ्यूचर में हमारी एक्सपेंशन बढ़ती चली जाए, उस चीज़ को भी Gold Chain जो है वो पहनना सहायक साबित होता है। बृहस्पति हमारे बुज़ुर्गों का कारक है और लगन में बृहस्पति जब होता है तो वो हमारे अपनी जो ओल्ड एज को भी रिप्रेजेंट करता है। तो जब आप सोने की चेन पहनते हैं तो वो आपकी उम्र लंबी रखने के लिए भी सहायक साबित हो सकती है। अगर आपकी खुद की एजुकेशन में कोई प्रॉब्लम्स आ रही हैं तो तब भी Gold Chain सहायक साबित होगी। Gold Chain काम कैसे करती है दोस्तों? Gold जो है वो एक ऐसी धातु है जो अगर प्योरेस्ट फॉर्म में हो तो वो बहुत नरम किस्म की धातु होती है, उसको हाथ से भी मोड़ा जा सकता है। तो जब आप सोने की चेन को धारण करके रखेंगे तो जब भी आप नहाते हैं तो वो सोने की चेन में से कुछ सोने का हल्का फुल्का अंश जो है वो पानी के साथ ही बह भी जाता है। अगर आपने आज सोने की चेन को धारण किया है तो उसका वेट कर लीजिए, अगर वो बाय चांस अगर 20 ग्राम की चेन आपने पहनी है तो उसको आप एक साल, डेढ़ साल, दो साल के बाद अगर उसका दोबारा वजन कराएंगे तो वो उसमें से सौ डेढ़ सौ मिलीग्राम उसका वजन कम हो चुका होगा। वो कहाँ जाता है? जैसे कि मैंने बताया कि जब आप नहाएंगे धोएंगे उसको पहन के रखेंगे तो वो घिसती है, तो वो घिसने से बृहस्पति जो है वो निकल जाता है। तो यानी कि आपकी कुंडली में अगर कहीं पे भी बृहस्पति खराब होगा तो आपने अगर सोने की चेन को धारण किया तो वो जब सोना आपकी चेन में से घिसता चला जाएगा तो वो मंदा बृहस्पति उस सोने की शक्ल में कहीं ना कहीं घिस जाएगा और आपकी लाइफ पे जो बुरा इफेक्ट आना था बृहस्पति का वो कम होगा। तो इस तरह से और भी कई ज़्यादा Gold Chain के बेनिफिट्स हैं जो कि हम फर्दर वीडियोस में डिस्कस करते रहेंगे। तो इसलिए अगर आपकी लाइफ में आपको इन सब सुखों की ज़रूरत है और सब चाहते हैं कि आपकी अपनी इंडिविजुअल लग्जरी बढ़ती रहे, आपके बच्चे बढ़ते रहें, ख़ानदान में प्रॉस्पेरिटी बढ़ती रहे, आपकी डेली इनकम बढ़ती रहे, बच्चे कहने में रहें और बच्चे जो हैं वो ज़िद्दी ना बन जाएं और आपकी ओवरऑल ग्रोथ होती रहे, तो सोने की चेन को ज़रूर धारण करके रखें, आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदे मिलेंगे। इसी तरह के वीडियोज़ के लिए हमारे चैनल को ज़रूर SUBSCRIBE करके रखें। बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो सुनने के लिए, धन्यवाद।